नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आपका इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि पहली बार प्रॉपर तरीके से एफएमसीजी इंडस्ट्री में मुझे जॉब कैसे मिली। तो आज हम बात करेंगे, शायद मेरे इस एक्सपीरियंस से, इस स्टोरी से काफ़ी लोगों को आगे चल के फ़ायदा हो सके, ऐसा मुझे लगता है। और मुझे बताना भी चाहिए कि एफएमसीजी इंडस्ट्री में मेरी शुरुआत कैसे हुई थी। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जब मैंने अपना एमबीए ख़त्म कर लिया था तो मैंने जॉब सेल्स में कभी भी नहीं सोचा था। मुझे सेल्स नाम से ही नफ़रत होती थी, धूप में घूमने से नफ़रत होती थी और मुझे लगता था कि सेल्स कैरियर वाला कोई कैरियर नहीं है, धूप में घूमना पड़ता है और मुझे बहुत ज़्यादा डीपली नॉलेज नहीं थी, क्योंकि मैं शुरू से ही फाइनेंस सेक्टर और एचआर सेक्टर पर फोकस करके चल रहा था। एचआर भी फाइनेंस सेक्टर में, यानी कि शेयर मार्केट, बैंकिंग में। तो मेरा झुकाव बिल्कुल भी नहीं था एफएमसीजी इंडस्ट्री की तरफ, चैनल सेल्स की तरफ। मैंने स्टार्टिंग में एचआर में जॉब करी और वो कोई प्रॉपर तरीके का एचआर जॉब नहीं थी, रिक्रूटमेंट था। हम लोग कैंडिडेट को फ़ोन करते थे और उन्हें जिस कंपनी से हमारे पास वैकेंसी आती थी, हम कैंडिडेट को उस वैकेंसी के बारे में बताते थे और उन्हें इंटरव्यू देने के लिए भेजते थे। वहाँ पर कुछ दिन काम करने के बाद मुझे लगा कि यार ये करियर मेरे लिए नहीं बना हुआ है और मुझे कुछ अच्छा नहीं लग रहा था, तो मैंने वहाँ से जॉब छोड़ दी। उसके बाद मैंने एचडीएफसी बैंक में एज ए अकाउंट ओपनिंग में एग्जीक्यूटिव की जॉब करी। मेरी ये जॉब थी दिल्ली में, कनाट प्लेस में ब्रांच थी एचडीएफसी की, और मुझे ब्रांच में नहीं बैठना था, मुझे मार्केट में कहीं भी जाके अकाउंट ओपन करवाना था पाँच हज़ार रुपये मिनिमम से। तो ये काम मैंने करा, करीब तीन चार महीने करा और मुझे बहुत ही दिक्कत होती थी धूप में घूमने से। इसी तरह फिर मैंने वो जॉब छोड़ दी और मुझे कोई अच्छी जॉब नहीं मिली, इसलिए मैं घर पर आके बैठ गया और गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करने लगा। करीब तैयारी करते हुए मुझे छः से सात महीने हो चुके थे और गवर्नमेंट की जॉब में भी बहुत टाइम लगता है, आपको पता ही है, वैकेंसी देर से आती है, नोटिफिकेशन देर से आती है, फिर साल में एक वैकेंसी का एक एग्ज़ाम होता है, फिर उसका रिजल्ट आता है, बहुत लंबा प्रोसेस हो जाता है, मतलब डेढ़ से दो साल का एक वैकेंसी का प्रोसेस हो जाता है। तो मुझे छः से सात महीने बीत चुके थे और मन में ये था यार कि मैंने काफ़ी पढ़ाई कर ली है और मुझे जॉब भी करनी है। उसके बाद मैंने अपना रिज्यूमे अपडेट करना शुरू किया।
लेकिन मुझे कोई जॉब कॉल नहीं आती थी। आपको पता ही है कि आप कितना भी रिज्यूमे अपडेट कर लो, हालांकि उस समय मुझे पता भी नहीं था कि किस तरह से रिज्यूमे को अच्छी तरह से अपडेट किया जाता है, कौन-कौन सी साइटों पर किस तरीके से काम होता है। अब मुझे पता है तो इसलिए मैं आपको बताता हूँ। उस टाइम मुझे इतना आइडिया नहीं था, तो मुझे कॉल भी अच्छी नहीं आती थी, कॉल सेंटर की आती थी या सेल्स एग्जीक्यूटिव, वो भी बैंकिंग में, फाइनेंस में आती थी, या बीपीओ की कॉल आती थी। तो मुझे कहीं से किसी ने बताया कि एफएमसीजी इंडस्ट्री एक इंडस्ट्री है, जैसे कि Coca Cola, Pepsi, Parle G biscuit, तो यहाँ पर अगर शुरुआत हो जाए तो ये अच्छी इंडस्ट्री है। ये डायरेक्ट सेल्स नहीं है, इनडायरेक्ट सेल्स है, यानी कि आपको यहाँ पर कस्टमर को सामान बेचने की ज़रूरत नहीं है। आपको सामान बेचना है लेकिन कस्टमर को नहीं बेचना है, एक चैनल के थ्रू सामान को बेचा जाता है। यानी कि एक पार्ले जी बिस्कुट बेचने में केवल मेरा रोल नहीं रहेगा, मेरे मैनेजर का, डिस्ट्रीब्यूटर का, रिटेलर का, कंपनी के एडवर्टीजमेंट का, बहुत सारे रोल फैक्टर होते हैं। तो यहाँ पर सेल आसानी से हो जाती है। यही एक आसान सा रास्ता किसी ने मुझे सजेस्ट किया था, मुझे अभी याद नहीं आ रहा, आगे कभी याद आएगा तो मैं बताऊंगा। तो मैंने क्या करा कि जितनी भी एफएमसीजी कंपनी की वेबसाइट थी वहाँ पर अपना सीवी भेजना स्टार्ट किया। लेकिन तो मुझे कोई एक्सपीरियंस था नहीं और ना ही कोई माई बाप था इस इंडस्ट्री में, ना ही कोई ऐसा क्लू आ रहा था कि जो मेरा हाथ पकड़ के इस इंडस्ट्री में मुझे एंट्री करा दे। और इतनी सारी वेबसाइट पे मैंने भेजा था अपना रिज्यूमे, लेकिन वहाँ से कहीं से भी कॉल नहीं आ रही थी। उसका एक सिंपल सा कारण था जो कि अब मुझे पता है। एफएमसीजी इंडस्ट्री में बहुत कम ही ऑन रोल के लिए डायरेक्ट कॉल आती है। आपको जो भी एंट्री मिलती है मैक्सिमम आपको ऑफ रोल मिलती है, या ऑन रोल मिलती है तो नई कंपनी में मिलती है, या कुछ कंपनियां आपकी किस्मत अच्छी हुई तो आपके एज ए फ्रेशर भी ले लेंगी। लेकिन इस इंडस्ट्री में मोस्टली क्या होता है, ऑन रोल पे फ्रेशर को रिकमेंड नहीं करते। अगर टॉप कॉलेज से एमबीए है, बहुत हाईली क्वालिफाइड है और अच्छे इंस्टीट्यूट से है, तो बहुत कम चांस होते हैं तब भी कि आपको ऑन रोल स्टार्टिंग में मौका मिल जाए। बहुत कम लोगों को मिलता है। मैं ओवरऑल सारी चीज़ों की बातें कर रहा हूँ। तो यहाँ से एक भी कॉल नहीं आई। अब ये था कि मैं इस इंडस्ट्री में कैसे आऊँगा। तो मेरे एक जानने वाले थे जो कि जिनकी शॉप है, दुकान है।
तो मेरे फादर ने उनसे बात करी, बताया कि यार लड़के की कहीं जॉब नहीं लग रही, बहुत परेशान है, घर पे बैठ के छः महीने, सात महीने हो गए तैयारी कर रहा है गवर्नमेंट का गवर्नमेंट का भी इतना आसान है नहीं। तो उन्होंने बताया कि वो एक डिस्ट्रीब्यूटर को जानते हैं, उन्होंने कई सारे लोगों की जॉब लगवाई है इसी इंडस्ट्री में, यानी उनके पास जो जो एजेंसी है अगर वो उसमें लगवा देते हैं। तो मेरे फादर एक दिन मुझे लेके उस डिस्ट्रीब्यूटर के पास गए, वहाँ पर काफ़ी देर बातें हुई, उन्होंने पूछा, मैंने अपनी एजुकेशन बता दी, शुरू में कहाँ कहाँ जॉब किया, किस किस इंडस्ट्री में वो बता दिया, क्यों छोड़ दी ये भी बता दिया, सारे चीज़ बता दिया। तो उन्होंने कहा अगर करना है, थोड़ा सा मेहनत का काम है, फील्ड जॉब होती है, तो मैं तुम्हें यहाँ के जो एरिया मैनेजर हैं उनका नंबर दे देता हूँ, आप उनसे बात करो और अपना सीवी भेजो और बाकी मुझे बताना जो चीज़ भी हो, जो सिफारिश होगी मैं लगा दूंगा। तो उन्होंने मुझे एक दो नंबर दिए और मेल आईडी दी और उन्होंने बात कर ली थी उस बंदे से, तो मैंने भी बात करी, अपना सीवी वहाँ पर भेजा। और ये जो मैं पहली जिससे भी बात हुई थी वो विप्रो में एरिया मैनेजर थे। विप्रो जो कि साबुन, च्यवनप्राश और भी बहुत सारी चीज़ें बनाती है, संतूर साबुन आता है। तो विप्रो में मेरी बात हुई तो उन्होंने क्या करा कि जॉब तो मतलब सैलरी बहुत कम थी, यानी मुझे साढ़े सात हज़ार इन हैंड सैलरी मिलती, ऑन रोल होता, लेकिन ऑन रोल जॉब थी ये, साढ़े सात हज़ार मुझे इन हैंड मिलता, बाकी टी ए डी मिला के साढ़े तीन हज़ार चार हज़ार रुपये मुझे मिल जाता, कुल मिला के दस ग्यारह हज़ार रुपये मुझे मिल जाता, जिसमें से मार्केट में घूमने का खर्चा भी मुझे अपने पैसे से ही घूमना था। लेकिन ये भी इतना आसान नहीं था। तीन चार दिन बाद जब उन्होंने मेरा इंटरव्यू ले लिया, उसके बाद उन्होंने विप्रो के हेड ऑफिस पर मुझको भेजा कि ऑन रोल जॉब है, एचआर आपका फाइनल इंटरव्यू लेंगे। बाकी बॉस ने तो ले ही लिया था और कोई दिक्कत नहीं थी। उनके भी एक हेड बॉस थे, उन्होंने भी मतलब मेरा फेस टू फेस इंटरव्यू ले लिया था। और ये जहाँ इंटरव्यू हुआ था वो एक सी एंड एफ था विप्रो का गाजियाबाद में। तो उन्होंने एचआर को भेज दिया कि आप देख लेना। तो विप्रो में क्या है कि ऑन रोल होने के लिए एचआर राउंड को बिना किसी सिफारिश के क्लियर करना पड़ता है। अब वहां पर जब मैं गया तो मुझसे मार्केट से रिलेटेड कई सारे क्वेश्चन पूछे गए जो कि मैं सही तरीके से नहीं कर पाया। खास तौर से जो जिनका आंसर देना था तो वो तो मैंने दे दिया, लेकिन जो मैथ के क्वेश्चन थे वो मैं कर नहीं पाया। जैसे कि परसेंटेज वाले सवाल होते हैं, या एक आदमी एक काम को एक घंटे में कर सकता है तो दो आदमी उस काम को कितने दिन में करेंगे। मैं मतलब बहुत ज़्यादा इतना मैं प्रिपेयर नहीं करके गया था कि इस तरीके के सवाल पूछे जाएंगे। फिर परसेंटेज का सवाल पूछा गया कई सारे, तो मैं कर नहीं पाया।
तो वहाँ मेरा मतलब वहाँ पे उन्होंने कहा कि ठीक है बताएँगे, और दोपहर का लंच हो गया था। अच्छी बात ये थी लंच हो गया था, उन्होंने कहा था ठीक है आप बाहर बैठिए फिर हम आपको अपडेट करते हैं। इतनी देर में लंच हो गया वहाँ पर। और विप्रो में क्या है कि जो उसके हेड ऑफिस में रहता है सबको दोपहर का लंच फ्री रहता है, मतलब वहाँ जितने भी एम्प्लॉय होते हैं। तो एचआर ने पूछा कि खाना लाए हो? मैंने कहा नहीं लाया। तो उन्होंने मतलब कैंटीन में गया मैं और उन्होंने कह रखा था, तो मुझे खाना फ्री में मिल गया और मैंने वहाँ पे खाना खाया, बहुत अच्छा खाना था। और मन में ये ठान लिया कि भाई जॉब यहाँ पे लग जाती है तो जब भी हेड ऑफिस आना होगा तो इसी तरह से खाना खा के जाएँगे। और मैंने कहा जब वर्कर को फ्री में खाना दे रही है एम्प्लॉय को तो कंपनी अच्छी ही होगी और बड़ी कंपनी है, IT में इसका नाम है। लेकिन जब मैं वहाँ से वापस आ गया, एचआर तो कोई चीज़ बताते नहीं, एचआर ने बस जो एरिया मैनेजर है उसे फीडबैक दे दिया था मेरा। फिर मैंने एरिया मैनेजर से बात करी, उन्होंने मुझे बुलाया सी एंड एफ पे और काफ़ी देर बात हुई, बहुत सारे क्वेश्चन उन्होंने भी पूछे और उसके बाद बताया कि यार एचआर राउंड तुम्हारा क्लियर नहीं हुआ, मेरी तरफ से डन है, मेरी तरफ से है, लेकिन हमारी कंपनी में जब एचआर क्लियर करता है तभी ऑन रोल रखते हैं और हम लोग ऑफ रोल नहीं रखते। तो उन्होंने मुझे एक दो कॉन्टैक्ट और दिए, कहा कि आप इन इनसे बात करिए, यहाँ पे ट्राई कीजिए, ठीक है, और इन फ्यूचर कभी तीन चार महीने छः महीने बाद फिर से आप ट्राई कर सकते हैं। तो उन्होंने कॉन्फिडेंस मुझे दिया और मुझे इस इंडस्ट्री के बारे में काफ़ी सारी चीज़ें बताई। अब मुझे वहाँ से थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आया और इतनी देर तक एफएमसीजी इंडस्ट्री में घूमते हुए काफ़ी सारी नॉलेज हो गई। अब आगे क्या किया मैंने, किस तरह से अपनी पहली जॉब पाई, अगले वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। और दोस्तों जो ये जो चैनल है, मैं चाहूँ तो एक घंटे में अपनी पूरी स्टोरी बता सकता हूँ, लेकिन उससे आपको मोटिवेशन नहीं मिलेगा, आपको कुछ सीखने को नहीं मिलेगा। यहाँ मैं क्यों बता रहा हूँ, यहाँ मेरा क्या फ़ायदा, मेरा कुछ भी फ़ायदा नहीं है दोस्तों। बस मैं ये चाहता हूँ कि मेरे इस एक्सपीरियंस से काफ़ी लोग अपने जीवन में तरक्की करें, अपने कैरियर को ग्रोथ दें। तो मैंने डिसाइड किया है कि आपको इस चैनल पर सेल्स से जुड़ी हुई और ख़ास तौर से एफएमसीजी और ओटीसी चैनल सेल्स से जुड़ी हुई काफ़ी अच्छी नॉलेजेबल वीडियो मिलेगी। साथ ही मैं एक एक्सपीरियंस वाला वीडियो भी आपको देना चाहता हूं, तो उसके लिए मुझे कहीं दूर जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैंने जहां से स्टार्ट किया था और कई सारी कंपनी में, और अभी भी मैं रीजनल सेल्स मैनेजर की पोस्ट पर काम कर रहा हूं और आपको ट्रेनिंग भी दे रहा हूं। साथ ही मेरा जो चैनल है MBAfactory, और इस चैनल की वजह से मुझे कई सारी छोटी-छोटी कंपनियों से कॉल भी आने लगी है, मेल भी आने लगी है कि सर आइए हमारा सेटअप बनवाइए, किस तरीके से काम करना है, कंसल्ट कीजिए। तो दोस्तों मैंने अभी तक कुछ किया नहीं है क्योंकि मैं अपनी कंपनी में काम कर रहा हूं, तो मैं अपनी कंपनी के लिए अभी वफादार रहना चाहता हूं। लेकिन मुझे बहुत खुशी हो रही है, तो इसीलिए मैंने ये चैनल बनाया कि यार एफएमसीजी में जो ज्ञान मेरे पास है उससे काफ़ी लोगों को फ़ायदा हो रहा है, इसीलिए मैंने एक डेडिकेटेड ये चैनल बना दिया। बीच-बीच में आपको अच्छी वीडियो के साथ एक एक्सपीरियंस वाली नॉलेजेबल वीडियो भी मिलती रहेगी, जो कि छोटी छोटी बनाने की कोशिश करूंगा, लेकिन उससे एक कम समझने वाले को, ज़्यादा समझने वाले को, सबको मेरी इस वीडियो से कुछ चीज़ समझ जाए, ऐसी वीडियो देने की कोशिश करूंगा। दोस्तों आप बुरा मत मानना, कई बार लोग कहते हैं कि आप बड़ी वीडियो बनाते हैं, कई बार कहते हैं छोटी वीडियो बनाते हैं। दोस्तों एक ही वीडियो पर दो तरह के कमेंट आते हैं। एक जने कहते हैं कि आपने वीडियो अच्छी बनाई है लेकिन बहुत लंबी कर दी यार, इसे छोटी करना था, ये तो कोई भी जानता है। और उसी वीडियो पे कमेंट आता है, सर आपने जो भी चीज़ बताई इससे मुझे बहुत हेल्प मिली और आगे मुझे बहुत कॉन्फिडेंस है। तो मैं कहना चाहता हूं दोस्तों, जब कोई भी ट्रेनर, कोई भी प्रोफेसर, टीचर किसी को ट्रेनिंग देता है क्लास में, तो 40 बच्चे होते हैं, तो 40 का दिमाग एक जैसा नहीं होता। अगर मैं शॉर्ट में कुछ चीज़ बता दूं तो उसमें से 10 बच्चे कैच कर लेंगे, 50 बच्चे नहीं कर पाएंगे। इसीलिए मैं वीडियो ऐसी बनाने की कोशिश करता हूं, कम समझ वाले को, कम एक्सपीरियंस वाले को, नए लोगों को भी समझ में आ जाए। हाँ, आपको कुछ चीज़ें आती होंगी तो आपको लगता होगा यार ये चीज़ें तो मुझे आती हैं, लेकिन अब मैं केवल आपके लिए वीडियो नहीं बना रहा हूं, मैं काफ़ी लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूं। हर एजुकेशन, हर क्वालिटी के लिए, हर मतलब स्टेप बाय, कोई एरिया मैनेजर देख रहा है, कोई सेल्स एग्जीक्यूटिव देख रहा है, कोई एमबीए करने वाला लड़का देख रहा है, और कोई एमबीए करने की सोचने वाला लड़का देख रहा है, कोई टेंथ क्लास का देख रहा है, तो सभी सीख सकें। इस लैंग्वेज में बनाने की कोशिश करता हूं जिससे वीडियो लंबी हो जाती है। और दोस्तों एक बात बताऊं आपको कि अगर आप थोड़ा सा टाइम दे देंगे तो आपका ही भला होगा। ये कोई ऐसी फिल्म नहीं है या कोई ऐसी चीज नहीं है। और मैं आपको बताऊं, यूट्यूब की वजह से आपको जो ज्ञान आजकल मिलने लगा है ना दोस्तों, जब यूट्यूब बहुत कम था और इस तरह की वीडियो नहीं होती थी तो कितनी चमचागिरी करनी पड़ती थी एक एक एएसएम की, आरएसएम की, उनके सीक्रेट सीखने के लिए मैं बता नहीं सकता, पुराने लोग समझ रहे होंगे। और वो चीज़ आपको मैं पहले बता रहा हूं कि आपको चमचागिरी ना करनी पड़े, केवल अपना काम करना पड़े और आगे बढ़े। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।